नमस्कार दोस्तों, Electrical Technician चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम सीखेंगे कि किस प्रकार से submersible pump starter का wiring करते हैं। दोस्तों देखिए, जो हमारा Starter होगा उसके लिए यहाँ पर हमने एक पैनल ले लिया। अब इसी पैनल में हम Starter को चालू बंद करने के लिए जो भी इक्विपमेंट होंगे उसको कनेक्ट करेंगे। तो देखिए दोस्तों, जो हमारा मोटर होती है उसको चालू करने के लिए यहाँ पे एक contactor का इस्तेमाल किया जाता है। ये हमारा contactor हो गया। अब दोस्तों देखिए, जो हमारा submersible pump होती है उसको ओवरलोड से प्रोटेक्शन देने के लिए, यानी कि हमारा जो मोटर है वो ज़्यादा करंट ना ले, उसके लिए यहाँ पे एक ओवरलोड रिले का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों कुछ कुछ पैनल में एक MCB का भी इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे हम ओवरलोड रिले का इस्तेमाल नहीं करेंगे, यहाँ पे हम एक MCB का इस्तेमाल करेंगे। तो ये हमारा MCB हो गया। इसके बाद में ये जो हमारा contactor है इसको चालू करने के लिए एक स्टार्ट push button का इस्तेमाल करेंगे। ये जो हमारा स्टार्ट push button है इसमें दो एलिमेंट है। यहाँ पे जो एलिमेंट इस्तेमाल किया गया है वो एनो कॉन्टैक्ट है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद एक हम स्टॉप push button का इस्तेमाल करेंगे जिसको प्रेस करके हम मोटर को बंद कर सकें। अब दोस्तों देखिए, जो हमारा मोटर है वो यदि रनिंग कंडीशन में है तो उसके इंडिकेशन के लिए यहाँ पे एक हम इंडिकेशन लैंप का इस्तेमाल करेंगे। ये हमारा एक इंडिकेशन लैंप हो जाएगा। अब दोस्तों देखिए, जो हमारा submersible pump होती है उसमें दो capacitor का इस्तेमाल किया जाता है, एक तो स्टार्टिंग capacitor, दूसरा Running capacitor. दोस्तों यदि आपका submersible pump एक हॉर्स पावर से लेकर दो हॉर्स पावर तक है तो आपको यहाँ पे स्टार्टिंग capacitor 80 से लेकर 100 माइक्रोफैराड का इस्तेमाल करना पड़ता है। उसके बाद में जो आपका Running capacitor होगा वो 36 माइक्रोफैराड का होगा। दोस्तों किसी किसी submersible pump starter में आपने देखे होंगे कि तीन capacitor का इस्तेमाल किया गया है। यदि आपके Starter में तीन capacitor का इस्तेमाल किया गया है तो उसमें से एक होगा आपका स्टार्टिंग capacitor और दो होंगे Running capacitor. अब जो दो Running capacitor हैं उन capacitor को या तो सीरीज में कनेक्ट किया गया होगा या फिर पैरेलल में। अब दोस्तों देखिए, जो हमारा पावर केबल है उनको कनेक्ट करने के लिए यहाँ पे हम एक टीवी का इस्तेमाल करेंगे। इसी टीवी में हम पावर केबल को कनेक्ट करेंगे। उसके बाद दोस्तों देखिए, जो हमारा मोटर है वो कितना करंट यहाँ पे ले रहा है उसको मेजर करने के लिए एक Ammeter का इस्तेमाल करेंगे। उसके बाद यहाँ पे हमारा जो पावर सप्लाई है उसका वोल्टेज को मेजर करने के लिए एक Voltmeter को भी कनेक्ट करेंगे। अब यहाँ पे हम एक Earthing का पॉइंट भी लेंगे, यहाँ पे हम Earthing को कनेक्ट करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे जितने भी इक्विपमेंट हमें कनेक्ट करना था सबके सब कनेक्ट कर दिए। अब इन सभी इक्विपमेंट का किस प्रकार से wiring किया जाएगा उसके बारे में सीख लेते हैं। दोस्तों जो हमारे घरों में submersible pump इस्तेमाल किया जाता है वो सिंगल फेज़ का होता है, इसीलिए यहाँ पे जो हम कंट्रोलिंग करेंगे वो भी सिंगल फेज़ के द्वारा करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम पावर सप्लाई लेकर आते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों हमने एक सिंगल फेज़ पावर सप्लाई ले ली है। यहाँ पे 230 वोल्ट एसी सप्लाई हमने ले ली है।
अब यहाँ पे जो हमारा पहला टीवी है, इस टीवी में हमें फेस सप्लाई को कनेक्ट करना होता है। तो हमने यहाँ से पावर सप्लाई को लेके आए और इस पहले वाले टीवी पे कनेक्ट कर दिए फेस सप्लाई को। दूसरे टीवी पे हम न्यूट्रल सप्लाई को कनेक्ट करेंगे और जो हमारा तीसरा टीवी है उसमें हम Earthing को कनेक्ट करेंगे। दोस्तों, यदि आपको नहीं मालूम कि Earthing क्या होता है और हमें क्यों कनेक्ट करना चाहिए, तो उसके लिए मैंने एक वीडियो बनाया था। उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, आप वहाँ पे क्लिक करके देख सकते हैं। दोस्तों, जो हमारा submersible pump होता है उसमें दो प्रकार के वाइंडिंग किया जाता है, एक तो स्टार्टिंग वाइंडिंग और दूसरा रनिंग वाइंडिंग। अब यहाँ पे दो वाइंडिंग किया गया है तो उसमें से चार केबल निकल के आते हैं, लेकिन यहाँ पे जो हमारा स्टार्टिंग वाइंडिंग और रनिंग वाइंडिंग है उनके एक एक सिरे को आपस में शॉर्ट करके हमारा जो मोटर होता है उसमें से तीन केबल बाहर आते हैं, जो कि हमें मोटर के साथ कनेक्ट करना होता है। ठीक है, तो यहाँ पर हमने तीन केबल लेके आ गए हैं। दोस्तों, यदि आपको ये नहीं मालूम कि किस प्रकार से हम स्टार्टिंग वाइंडिंग और रनिंग वाइंडिंग को पता करते हैं, तो उसके लिए मैंने एक वीडियो बनाया था Ceiling Fan के wiring के बारे में। उस Ceiling Fan में भी हमें दो वाइंडिंग का इस्तेमाल करना पड़ता है, स्टार्टिंग वाइंडिंग और रनिंग वाइंडिंग। दोस्तों, उस वीडियो में मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया था कि किस प्रकार से हम स्टार्टिंग वाइंडिंग और रनिंग वाइंडिंग को पता करेंगे मल्टीमीटर और सीरीज टेस्ट लैम्प के द्वारा। दोस्तों, उस वीडियो को आप देख लीजिएगा तो आपको पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं आपको कलर कोडिंग के द्वारा बताऊंगा कि किस प्रकार से कनेक्शन करना है। दोस्तों, कलर कोडिंग पे आप कभी भरोसा ना करिएगा, खुद टेस्ट करके wiring करिएगा। ठीक है दोस्तों, जो हमारा submersible pump होती है उसमें से तीन केबल आते हैं। यहाँ पे जो हमारा केबल आया है वो एक ब्लैक कलर, एक रेड और एक ब्लू। दोस्तों, ये जो ब्लैक वायर है वो हमारा कॉमन वायर होता है। ठीक है, इसमें हमें न्यूट्रल सप्लाई देना होता है। अब ये जो रेड वायर है ये हमारा रनिंग वाइंडिंग के लिए होता है और ये जो हमारा ब्लू वायर है ये हमारा स्टार्टिंग वाइंडिंग के लिए होता है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर हमें मालूम चल गया कि तीनों वायर किस लिए है। अब दोस्तों देखिए, यहाँ पे हमने जितने भी कंपोनेंट का इस्तेमाल किए थे इसका wiring किस प्रकार से करेंगे उसको सीख लेते हैं। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पे पावर wiring करना सीख लेते हैं। दोस्तों, पावर wiring करने के लिए हम क्या करेंगे कि ये जो टीवी है इसके इस टर्मिनल से, यानी कि ये जो हमारा फेस वायर है इसके इस टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके हमारा जो MCB है इसको इनकमिंग पावर सप्लाई दे देंगे। अब ये जो हमारा MCB है इसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके हमारा जो Ammeter है उसके एक टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। अब दोस्तों देखिए, ये जो हमारा Ammeter है उसके आउटगोइंग टर्मिनल यानी कि S2 से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके हमारा जो contactor है उसका जो बीच वाली टर्मिनल है उसके साथ कनेक्ट कर देंगे। अब ये जो हमारा contactor है उसके आउटगोइंग टर्मिनल जो है यानी कि बीच वाला आउटगोइंग टर्मिनल उसमें से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके ये जो हमारा रेड वायर है उसके साथ कनेक्शन कर देंगे। दोस्तों, ये जो हमारा रेड वायर है वो रनिंग वाइंडिंग के लिए है। तो अभी दोस्तों देखिएगा, यहाँ पे जो हमारा स्टार्टिंग capacitor है उसका कनेक्शन किस प्रकार से करेंगे। जो हमारा स्टार्टिंग capacitor होता है उसका वर्क केवल स्टार्टिंग के समय होता है, यानी कि जब हम मोटर को स्टार्ट करेंगे तभी हमारा जो स्टार्टिंग capacitor है वो काम करेगा, उसके बाद में उसको हम बाईपास कर देते हैं। तो किस प्रकार से इसको बाईपास करेंगे और किस प्रकार से इसको लाइन पे लेंगे उसको समझ लीजिए।
तो देखिए यहाँ पर जो हमारा स्टार्टिंग capacitor है उसको पावर सप्लाई देने के लिए हमारा जो push button है यानी कि स्टार्ट push button, उसका इस्तेमाल करेंगे। यानी कि इस push button को प्रेस करके हम स्टार्टिंग capacitor को लाइन पे लेंगे और इसके द्वारा हम मोटर को स्टार्ट करेंगे। तो इसको पावर सप्लाई देने के लिए हम क्या करते हैं कि ये जो हमारा Ammeter होता है इसके आउटगोइंग टर्मिनल से हमें पावर सप्लाई को लेना है, यानी कि यहाँ से यहाँ से हम एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और जो हमारा push button है उसका जो एनो कॉन्टैक्ट है उसके एक टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ याद रखिएगा, ये जो हमारा Ammeter है उसके आउटगोइंग टर्मिनल से हमें वायर को कनेक्ट करके लाना है। यहाँ पे हम आउटगोइंग टर्मिनल से इसलिए कनेक्ट करके ला रहे हैं क्योंकि यदि हमारा मोटर स्टार्ट करते हैं तो उस समय हमें करंट को भी देखना होता है। यदि आप इनकमिंग टर्मिनल से पावर सप्लाई को लेके जाएंगे तो आपका जो Ammeter है वो स्टार्टिंग के समय काम नहीं करेगा, इसलिए हमने यहाँ पे आउटगोइंग टर्मिनल से वायर को कनेक्ट किए हैं। अब ये जो हमारा push button है इसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके हमारा जो स्टार्टिंग capacitor है उसके एक टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। अब ये जो हमारा स्टार्टिंग capacitor है इसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके स्टार्टिंग वाइंडिंग जो है उसके सीरीज में कनेक्ट कर देंगे, यानी कि स्टार्टिंग वाइंडिंग को पावर सप्लाई दे देंगे। अब यहाँ पर हमारा जो स्टार्टिंग capacitor था उसका कनेक्शन कंप्लीट हो गया है। दोस्तों ये जो हमारा Running capacitor होता है इसको पावर सप्लाई देने के लिए हम क्या करते हैं, ये जो हमारा बीच वाले टर्मिनल है इस टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके capacitor के एक सिरे के साथ कनेक्ट कर देंगे। अब ये जो हमारा capacitor का दूसरा सिरा है उसमें से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके स्टार्टिंग वाइंडिंग के साथ कनेक्ट कर देंगे, यानी कि यहाँ से एक वायर को कनेक्ट किए और इसको ले जाके यहाँ पे कनेक्ट कर दिए। मैंने यहाँ पे आपको जोड़ के दिखा दिया। दोस्तों यहाँ पे जो हमारा Running capacitor है उसको हमने स्टार्टिंग वाइंडिंग और रनिंग वाइंडिंग के साथ कनेक्ट कर दिया। एक सिरे को स्टार्टिंग वाइंडिंग के साथ कनेक्ट किए और दूसरे सिरे को रनिंग वाइंडिंग के साथ में कनेक्ट किए। अब दोस्तों देखिए यहाँ पे जो हमारा स्टार्टिंग capacitor है वो कैसे काम करेगा एक बार समझ लीजिएगा। दोस्तों देखिए यहाँ से हमारा पावर सप्लाई फ्लो होगा, ठीक है, सीधे MCB में जाएगा। अब MCB के आउटगोइंग टर्मिनल से पावर सप्लाई हमारे Ammeter में जाता है और Ammeter के आउटगोइंग टर्मिनल से पावर सप्लाई यहाँ पे जाती है इस टीवी पे, ठीक है। अब जो हमारा Ammeter का टर्मिनल है आउटगोइंग टर्मिनल, उस टर्मिनल से एक वायर को और कनेक्ट करके हमने हमारा जो push button है उसके एक सिरे पे कनेक्ट कर दिए और उसके आउटगोइंग टर्मिनल से हमने एक वायर को कनेक्ट करके स्टार्टिंग capacitor को पावर सप्लाई दे दी है। अब यदि हम इस push button को प्रेस करते हैं तो क्या होगा, पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होते हुए स्टार्टिंग capacitor में चली जाएगी और स्टार्टिंग capacitor के दूसरे वाले सिरे से पावर सप्लाई फ्लो होते हुए सीधे ही हमारा जो स्टार्टिंग वाइंडिंग होता है उसमें पावर सप्लाई चली जाएगी, जिससे क्या होता है हमारा मोटर स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है दोस्तों। अब जैसे ही हम push button को रिलीज करते हैं तो क्या होता है, यहाँ से पावर सप्लाई फ्लो होना बंद हो जाएगी, जिससे क्या होगा हमारा जो स्टार्टिंग capacitor है वो बाईपास हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। अब जो हमारा स्टार्टिंग capacitor है उसके बाईपास होने के बाद हमारा जो Running capacitor होता है वो वर्क करता है। अब दोस्तों देखिए जो हमारा मोटर था उसको हमने स्टार्टिंग पावर सप्लाई और रनिंग पावर सप्लाई दे दी है। अब यहाँ पे जो हमारा मोटर है उसको न्यूट्रल सप्लाई भी देना पड़ेगा। दोस्तों हमारा जो मोटर है उसको न्यूट्रल सप्लाई देने के लिए हम क्या करेंगे, ये जो हमारा न्यूट्रल पावर सप्लाई है उसके इस टीवी से हम एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले आके हमारा जो contactor है उसके थर्ड नंबर टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे। अब इस contactor के आउटगोइंग टर्मिनल यानी कि इस कॉन्टैक्ट से हमने एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले आके हमारा जो न्यूट्रल सप्लाई के लिए वायर है यानी कि ब्लैक वायर है उसके साथ कनेक्शन कर देंगे। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे हमारा जो पावर wiring था वो कंप्लीट हो गया है। और दोस्तों देखिए यहाँ पे जो हमारा contactor है इसको चालू करने के लिए यहाँ पे हमें कंट्रोलिंग करना पड़ता है। अब इस contactor को चालू करने के लिए हमारा जो push button है उसका इस्तेमाल करेंगे। अब इस push button में हमने दो एलिमेंट का इस्तेमाल किए थे। एक एलिमेंट का उपयोग तो हमने starting capacitor को पावर सप्लाई देने के लिए कर लिए। अब जो दूसरा एलिमेंट है उसको इनकमिंग पावर सप्लाई देने के लिए हम यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको जो पहला टर्मिनल है उसमें कनेक्ट कर देंगे। अब ये जो हमारा push button का आउटगोइंग टर्मिनल है वहाँ से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको सीधे ही ले जाके हमारा जो contactor है उसका जो ए वन टर्मिनल है उसमें कनेक्शन कर देंगे, जिससे क्या होगा, यदि हम push button को प्रेस करते हैं तो पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होते हुए सीधे ही contactor के ए वन टर्मिनल पे पहुँच जाए। दोस्तों देखिए ये जो हमारा contactor है इसको चालू करने के लिए हमने कनेक्शन कर दिया। अब इस contactor को होल्ड करके रखने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको पहले टर्मिनल पर कनेक्ट कर देंगे। अब दोस्तों देखिए ये जो हमारा contactor है इसके आउटगोइंग टर्मिनल यानी कि ये वाला जो टर्मिनल है इसमें से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले आके हमारा जो स्टॉप push button है उसके इनकमिंग टर्मिनल पे पावर सप्लाई दे देंगे। अब ये जो हमारा स्टॉप push button है इसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके इस वायर के साथ कनेक्ट कर देंगे, यानी कि यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके हमने इस स्टार्ट push button का जो आउटगोइंग टर्मिनल है उसके साथ कनेक्शन कर दिए। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे हमारा जो contactor है इसको चालू और बंद करने के लिए कनेक्शन कंप्लीट हो गया। दोस्तों ये जो हमारा contactor है वो कैसे चालू और बंद होगा एक बार समझ लीजिए। दोस्तों ये जो हमारा contactor है इसको चालू करने के लिए हम इस push button को प्रेस करते हैं। जैसे ही इस push button को प्रेस करते हैं तो क्या होता है, पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होकर जाता है और सीधे ही हमारा जो contactor है उसके ए वन टर्मिनल पे पहुंच जाती है। दोस्तों देखिएगा, जब हम push button को प्रेस करते हैं तो हमारा starting capacitor लाइन पर रहता है और जो हमारा मोटर होता है वो starting capacitor के द्वारा स्टार्ट हो जाती है। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा जो contactor था वो स्टार्ट हो गया। अब यहाँ जो contactor है उसको होल्ड करने के लिए हमने यहाँ से एक पावर सप्लाई दिए थे। अब ये जो हमारा contactor है वो ऑन होने पर क्या हुआ, यहाँ पे जो एनओ कॉन्टैक्ट है यानी कि पावर टर्मिनल है वो कनेक्ट हो जाएंगे, जिससे क्या होगा, पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होने लगेगा। अब जैसे ही पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होगा तो हमारा जो स्टॉप push button है उसको इनकमिंग पावर सप्लाई मिल जाएगी, यानी कि इस टर्मिनल पे पावर सप्लाई आ जाएगा। अब ये जो हमारा स्टॉप push button है उसमें एनसी कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल किया गया है। एनसी कॉन्टैक्ट क्या करता है, पावर सप्लाई को फ्लो होने देता है। तो क्या होगा, यहाँ से पावर सप्लाई फ्लो होगा, यानी कि यहाँ से पावर सप्लाई फ्लो होते हुए ए वन टर्मिनल पे पहुंच जाएगी, जिससे क्या होगा, हमारा मोटर स्टार्ट रहेगा। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे हम स्टार्ट push button को रिलीज भी कर देते हैं तो क्या होगा, हमारा जो starting capacitor है वो बाईपास हो जाएगा और Running capacitor लाइन में आ जाएगा और जो हमारा मोटर है वो Running capacitor के द्वारा वर्क करेगा। दोस्तों देखिए यहाँ पे हमने एक इंडिकेशन lamp का उपयोग किए थे, तो इस इंडिकेशन lamp को कनेक्ट करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और इस इंडिकेशन lamp को फेज सप्लाई दे देंगे। मैंने यहाँ से एक वायर को लूप करके आपको शो कर दिया।
अब यहाँ पे हमारे पास एक Voltmeter है। Voltmeter को पावर सप्लाई देने के लिए हम क्या करते हैं, ये जो हमारा MCB है इसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और उसके जो पहला टर्मिनल है उसमें कनेक्ट कर देंगे। दोस्तों किसी किसी Starter में आप एक push button देखेंगे, उस push button को प्रेस करने पे हमारा Voltmeter वोल्टेज को शो करता है। दोस्तों यदि आपके Starter में push button दिया गया है वोल्टेज को देखने के लिए तो उसमें कनेक्शन सिंपल होगा। आपको क्या करना होता है कि ये जो वायर है उसको ले जाके push button को एक टर्मिनल पे कनेक्ट कर देना है, उसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके लाएंगे और इस टीवी पे कनेक्ट कर देंगे, यानी कि इस टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। जिससे क्या होगा, जो हमारा push button है उसको प्रेस करने पे ही Voltmeter हमें वोल्टेज को शो करेगा। जैसे रिलीज कर देंगे तो Voltmeter वोल्टेज दिखाना बंद कर देता है। दोस्तों यहाँ पे जो हमारा फेज सप्लाई का कनेक्शन था वो कंप्लीट हो गया। चलिए हम न्यूट्रल सप्लाई का कनेक्शन कर देते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये जो हमारा contactor है इसका जो ए टू टर्मिनल होता है उसमें हमें न्यूट्रल सप्लाई को कनेक्ट करना होता है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इस ए टू टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे, यानी कि यहाँ से हमने एक वायर को कनेक्ट करके लाए और ए टू टर्मिनल पे कनेक्ट कर दिए। ठीक है दोस्तों, अब इस contactor को न्यूट्रल सप्लाई और फेज सप्लाई मिल गया है। अब दोस्तों देखिए ये जो हमारा Voltmeter है इसको भी न्यूट्रल सप्लाई देना पड़ेगा। तो इसको न्यूट्रल सप्लाई देने के लिए हम क्या करेंगे कि यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके लेके जाएंगे, लेकिन यहाँ पे मैं आपको शो करने के लिए यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करता हूँ और इसको ले जाके हमारा जो Voltmeter है उसको न्यूट्रल सप्लाई दे देता हूँ। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे जो हमारा इंडिकेशन lamp है इसको भी न्यूट्रल सप्लाई चाहिए। तो इसको न्यूट्रल सप्लाई देने के लिए यहाँ से एक वायर को लूप करके इस इंडिकेशन lamp को न्यूट्रल सप्लाई दे दूंगा। अब देखिए यहाँ पे हमने Earthing के लिए एक पॉइंट बनाया है, ये हमारा Earthing है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इस Earthing पॉइंट पे हम इस वायर को कनेक्ट कर देंगे। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से हम single phase submersible pump का जो होती है उसके Starter का wiring करते हैं। I hope कि दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो पर लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कर दीजिएगा। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।